हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। जैसा कि आप सभी को पता है कि मैंने पिछले वीडियो में कक्षा चार की पुस्तक नवीन पल्लव से पार्ट एक की कविता हिमालय पढ़ाई थी। अब मैं कविता से संबंधित प्रश्न उत्तर तथा शब्दार्थ कॉपी में किस प्रकार लिखना है यह बताऊंगी। तो बच्चों, आपको सबसे पहले अपनी कॉपी में दिनांक डालना है, फिर आप पार्ट एक लिखेंगे, उसके बाद कविता का नाम हिमालय लिखेंगे, फिर आपको हिमालय कविता की पूरी लाइंस लिखना है, पंक्तियाँ लिखना है। फिर आप लिखेंगे कविता के रचयिता का नाम सोहनलाल द्विवेदी जी। फिर आप लिखेंगे शब्द मैत्री। शब्द मैत्री का मतलब होता है शब्दार्थ। पहला है अविचल शब्द, तो उसका अर्थ होगा बिना हिले। दूसरा का शब्द है संकट, तो उसका अर्थ होगा परेशानी। तीसरे का शब्द है डिगना, तो उसका अर्थ है आपका विचलित होना। चौथा है प्रण शब्द, तो उसका अर्थ है बच्चों प्रतिज्ञा। पांचवा का शब्द है नभ, तो उसका अर्थ है आकाश। छठवें का शब्द है अचल, तो उसका अर्थ है स्थिर। सातवां है पथ शब्द, तो उसका अर्थ है रास्ता। अब आप देखेंगे कि आपको नेक्स्ट पेज से, मतलब कि दूसरे पेज से प्रश्न उत्तर डालना है। फिर आप लिखेंगे प्रश्न एक, कविता में तूफानों में किस प्रकार खड़े होने की बात कही गई है? तो बच्चों, आप उत्तर एक लिखकर लिखेंगे कविता में तूफानों में अविचल, कोष्टक में लिखेंगे बिना हिले खड़े होने की बात कही गई है। दूसरा प्रश्न है बच्चों, ऊंचे उठकर क्या करने को क्या करने को कहा गया है? तो आप उत्तर लिखेंगे कविता में ऊंचे उठकर आकाश यानी कि नभ कोष्टक में डालेंगे। फिर लिखें नभ के तारे छूने की बात कही गई है। अब मेरे प्यारे बच्चों, तीसरा प्रश्न है, संसार में सफलता किसको मिलती है? तो कविता में था कि वही लोग सफल सफल होते हैं जो मेहनत करते हैं और मुसीबत का सामना डट कर करते हैं। तो इसका अर्थ होगा मेरे प्यारे बच्चों उत्तर तीन, संसार में वही लोग सफल होते हैं जो मुसीबत का सामना डट कर करते हैं।
करते हैं। अब है प्रश्न नंबर चार। प्रश्न नंबर चार, हिमालय क्या क्या संदेश दे रहा है? तो मेरे प्यारे बच्चों, हिमालय ने वैसे तो कई तरह के संदेश दिए हैं, लेकिन हम उत्तर में लिखेंगे, उत्तर चार में, हिमालय हमें अचल अटल अविचल आदि होने का संदेश दे रहा है।